नमस्कार, मेरा नाम सोनू नाज है और आप देख रहे हैं biharstory media का dhandha paani vlog। आप लोगों के बीच आज फिर से हम लेके आए हैं अलग स्टोरी बकरी पालन पे और अलग जानकारी। आज हम हैं गया में और गया पटना से करीब 110 किलोमीटर की दूरी पे है और आज हम जानेंगे इस फार्म के बारे में संतोष भैया से।
नमस्कार सर,
आप अपना पूरा नाम और पूरा पता बताएं।
मेरा नाम संतोष राम है और पता गया जिला, ग्राम पंचायत कुजाब।
अच्छा, ये कुजाप है ग्राम पंचायत। और आप करते क्या हैं संतोष भैया?
सर हम तो प्राइवेट काम करते हैं और उसके साथ साथ बकरी पालन भी कर रहे हैं।
जी। बकरी पालन में आप कब से आए हैं, कब से आपका रुचि बढ़ा कि बकरी पालन किया जाए?
ऐसे तो बहुत हमारा दादा दादी शुरू से एक दो बकरी रखते आए हैं, लेकिन इधर हम 7 महीना से जो है कि बकरी पालन में हम उतरे हैं।
जिसे बकरी पालन आज नया नहीं है, लोग बोलते हैं कि हम ये कर दिए, तीर मार दिए, वो कर दिए, लेकिन बकरी पालन सदियों से पाला जाता है, जो हम लोग हम लोग भी पाल रहे हैं। और ये पुराना व्यवसाय है, गरीबों की गाय मानी जाती थी और आज भी उसी स्थान पे हैं जहाँ पे देहात में आप लोग देखते होंगे कि एगो दो गो बकरी भी लोग घर में रखते हैं। हमारा हरदम से प्रयास रहा है कि छोटा-छोटा जानकारी आप लोगों के बीच लाएं। तो ऐसे ही आज संतोष भैया से जानेंगे इनका पूरा कहानी कि ये किस ढंग से बकरी पालन कर रहे हैं। तो अभी आपके पास कितना बकरी है संतोष भैया?
अभी छोटा बड़ा मिला के 13 बकरी है।
तेरह।
जी।
तेरह बकरी जो है वो सब आ, कौन सी नस्ल की है?
सब ब्लैक बंगाल है सर, सब देसी बंग, देसी बकरी है सब, सब ब्लैक बंगाल।
सब देसी बकरी है, ब्लैक बंगाल है। तो आप बरबरी और ये सिरोही का नहीं रखते हैं?
मेन बात है कि सिरोही और बरबरी हाली बिकता नहीं है सर बाज़ार में, इसी के कारण जो है दे अभी इसका तो देखे अभी तुरंत कस्टमर आया था इसका भी लेने के लिए, कि जब मन जब बेच देते हैं इसको, वैसे भी इसको कोई दिक्कत ना है।
अच्छा, मतलब आज नहीं है कि आज हमरा कहीं जाना है बारात में, पैसा नहीं है तो ये
हाँ तुरंत तुरंत अपना खसिए को लेंगे, पाठी लेके गए, कटरो वाला के दिए, तुरंत 3000 4000 फट दे मिल गया, हो गया पैसा। और सिरोही बरबरी लेके घूमते रहेंगे, कोई चीज़ को लेवे नहीं करेगा इसको।
मंगला मार्केट जाना पड़ेगा, मंगला मार्केट में बिक जाएगा ना?
<laughs> नहीं तो मार्केट में जो शौकीन लोग रहता है वही सब सिरोही और बरबरी के लेता है, और नहीं तो ऐसे तो खाली कोई लेवे नहीं करेगा उसको।
हाँ, तो आपका जो बकरी है हरा चारा, सूखा चारा, ये कौन कौन चारा खाती है?
सर हम चराई पर रखते हैं ज़्यादा करके, और ऐसे तो सब चीज़ खिलाते हैं, रोटी, सब्जी, पत्ता, घास, भूसा, चोकर सब खिलाते हैं इसको।
सूखा चारा खाती है ब्लैक बंगाल?
हाँ, कुट्टी धान वाला जो पुआर जिसको बोलते हैं उसको कुट्टी काट के खिलाते हैं, ओकरा में आटा चोकर ये सब मिला के। अभी देखिए कि ये सब खा रहा था सब।
तो बहुत लोग ये भी बात बोलते हैं कि ब्लैक बंगाल जो है स्पेशल चराई के लिए मानी जाती है, लेकिन आपका कई वीडियो हमने पहले भी लाया है जिसमें ब्लैक बंगाल स्टॉल फिट पे भी रह रही है, ग्रोथ भी नहीं कर रही है, आ, ऐसा लोगों का कहना था। तो आपका बकरी जो है कि बढ़ती है ना अपने हिसाब से, ग्रोथ रुका हुआ रहता है सूखा चारा।
हाँ हाँ ना एकदम सब ग्रोथ एकदम बढ़ता एकदम सब बकरी के एकदम खिलाई पिलाई चराइए पर तो सभी सब है सब।
अब यहाँ हम नहीं पूछेंगे ये चीज़ कि अढ़ाई रुपया में पाल रहे हैं कि तीन रुपया में पाल रहे हैं, कहा कि आप भैया से सुन लीजिए कि क्या खाना का इनका मैनेजमेंट क्या है, खाना कैसे कैसे आप दे रहे हैं, कहाँ से ला के दे रहे हैं?
सर हम तो जो होटल में काम करते हैं वहाँ से ले आते हैं रोटी, केक, पत्ता, सलाद, वो सब खिला लेते हैं। फिर चराई पर रख लेते हैं, दो चार घंटा चरा लेते हैं और फिर कुट्टी पुआर है उसको खिला देते हैं। बस खा के मेरा बकरी एकदम टन टन रहता है।
मतलब ये जुगाड़ पे बकरी पाल रहे हैं अपना और सभी बकरी स्वस्थ है। स्वस्थ जो आपका बकरी है वो आ, मतलब ये बकरियां सारा चीज़ खा रही है, सूखा चारा, हरा चारा, यहाँ तक कि अभी सर्दियों में भी जो है कि गोभी का पत्ता दे रहे हैं, कोई तरह का कोई सर्दी नहीं है इनके बकरियों में। तो जानेंगे अब आपके रख रखाव के बारे में, जो आप शेड का निर्माण किए हैं। बहुत लोग बहुत बड़े बड़े फार्म पे गए हैं, आ, हमारा चैनल गया है biharstory, आप लोगों के बीच वीडियो भी लाए हैं बहुत बड़े बड़े फार्म के। तो आज इस छोटे से फार्म के इनके कॉस्ट के बारे में जानेंगे कि इन्होंने कितने खर्च अभी तक अपने सेट पे कर दिए हैं।
सर सब टोटल चीज़ हमको सेट बनाने में छः हज़ार रुपया लगा है सर।
छः हज़ार लग गया?
हाँ, छः हज़ार में सब बांस लाए हैं, बांस को सब अपना फाड़ फाड़ के अपने से, और इसको मेहनत अपना है, बांस को अपने से फाड़ फाड़ के चाली बना के सगरों से चेक दिए हैं।
हाँ। हाँ,
बोड़ा चाट भी हमारा सब अपना ड्यूटी में से ले आए हैं सब, सब बोड़ा चाट को शीशी के शीशी के सुआ से और उसको चारों पट्टी से घेर दिए हैं उसको।
मतलब छः हज़ार में इस शेड को आप देख रहे हैं और इसमें अभी दस से पंद्रह बकरियां रह रही हैं। तो मेरे ख्याल से स्टार्ट करने के लिए, सीखने के लिए, समझने के लिए आप दस से भी स्टार्ट कर सकते हैं, बाकी आपका पॉकेट जो अलाउ करे वहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो आप जो ये दस बकरी अभी पाल रहे हैं, अभी ठंडा का मौसम है, बहुत सारा समस्या आता है बकरियों में, तो अभी क्या दिक्कत आ रहा है आपके यहाँ कुछ?
अभी तो सर कोई दिक्कत ना हमारा बकरी के, क्योंकि हम ठंडा के मौसम में हम पुआल देते हैं इन लोग के बिछौना के रूप में, ताकि उससे इन लोग गर्म रहता है।
जी। पोला मतलब बिचाली ना, धान वाला जो होता है।
हाँ हाँ, धान वाला बिचाली।
बहुत लोग अलग अलग वो बोलते हैं, बिचाली जिसको बोलते हैं, तो उसके बारे में बता रहे हैं ये।
धान वाला बिचाली पूरा बिछा देते हैं लोग एकदम, उसी में एकदम आराम से सब घुस के सब बैठता है।
हम्म।
चारों पट्टी से बोड़ा से छेक देते हैं शाम के समय में, चाट बोड़ा से इन लोग के देह पर खड़ा देते हैं, एकदम गर्म होकर सब रहता है। सुबह जब धूप निकल जाता है तो खोल देते हैं सबके बाहर में।
फर्स्ट टाइम आप ड्यूटी कितने बजे आते हैं उधर से रिटर्न?
हम तो सुबह तीन बजे भोर में ही उठते हैं सर, और साइकिल से अपना हम सात किलोमीटर मेरा ड्यूटी है, वहाँ जाते हैं, वहाँ से काम धमन करके और जो भी बकरी के लिए जो होटल वेस्ट निकलता है वो सब लेकर हम यहाँ सात बजे फिर पहुँच जाते हैं।
जी। 7 बजे आते हैं तो फिर उसके बाद क्या रूटीन रहता है, क्या खाना पीना देने का समय क्या होता है?
सात बजे आते हैं तो जब साफा मौसम हो जाता है तो आठ बजे तक बकरी को बाड़ा से निकाल के बाहर धूप में उसका जो भी लाएँ अपना रोटी सब्जी ये सब को खिलाएँ, थोड़ा सूखा चारा खिलाएँ और दस से ग्यारह बजे के बीच में ले जाते हैं अपने चराने के लिए। और दो बजे फिर चरा उरा कर ये सब के बांध के और फिर अपना हम खाना लाने के लिए चल जाते हैं घर।
पानी पिलाने का क्या टाइम है सर आपका?
सुबह वही चराने से पहले पिला कर ले जाते हैं और शाम के जब चोकर दाना जब खिला देते हैं चार बजे पानी पिला के फिर बंद कर देते हैं हम इसको।
हाँ। अच्छा।
उसके बाद फिर पानी नहीं देते हैं।
तो बकरी भी आपकी बहुत ही स्व स्वस्थ है, जो बड़बड़ी बड़बड़ी बोलते हैं कि तीन हज़ार का बकरी आ, में तीन हज़ार का ही बिक्री होता है, तो उनके लिए आ, देख लीजिए इनका बकरी जो है ब्लैक बंगाल की है सारी, और मेरे ख्याल से बड़बरी का टक्कर का बकरी है। आपके यहाँ अगर मान लीजिए कि आ, हमारे यहाँ तो बीमारी आता है तो अपना इलाज करते हैं खुद से, नॉलेज हो गया है। आपके यहाँ जो अगर मान लीजिए किसी तरह का खांसी सर्दी या जुकाम हो, किसी तरह का कोई छोटा मोटा बीमारी हो, उसके लिए आप क्या करते हैं?
सर सर्दी जुकाम हो जाता है तो इसको सरसों का तेल कड़वा तेल जिसको कहते हैं वो नाक में दो तीन एम एल डाल देते हैं दो तीन दिन तक, सर्दी एकदम ठीक हो जाता है। और गैस उस बन जाता है, कभी कभी पेट उट फूल जाता है ज़्यादा खाने उने पर, तो मीठा सोडा उसको घोर के सिरिंज से मुँह में पिला देते हैं, एकदम गैस ख़त्म हो जाता है। एक बार तो हमारा वो खस्सी के पेशाबे बंद हो गया और हमको कुछ पते नहीं चले एकदम, तो यूट्यूब पर देख के जब यूट्यूब से पूछे तो पता चला कि इसको लहसुन के पाँच कली, एक छोटा सा प्याज और एक नींबू के रस गार कर और थोड़ा सा चीनी में मिलाकर उसको मिक्स करके उस शरबत को पिला दीजिए, तुरंत पेशाब उतर जाएगा उसका एकदम।
तब मतलब <laughs> एक्सपेरिमेंट है आपका, ये किया हुआ खुद का।
हाँ हाँ एकदम किया हुआ है एकदम।
तो लहसुन जो आप दिए थे वो क्या उसका घोल मतलब बारीक करके दिए थे?
हाँ उसको पीस दिए थे उसको, उसको अथी में जो कूचे वाला में जो मसाला वसाला
अच्छा, एक बार और बना दीजिए, शायद हमको भी वीडियो आपका देखना पड़े, ऐसा अगर परेशानी हमारे यहाँ हो तो फिर से बताइए।
एकदम एकदम लहसुन के पाँच कली, एक छोटा सा प्याज, एक नींबू और एक चम्मच छोटा सा चम्मच से एक चम्मच चीनी, वो सबको पीस के उसको कूच के अथी में उसको रस के एकदम एकदम उसको एकदम हलवा टाइप का एकदम कर देना है और वही चीज़ पिला देना है बकरी को, चाहे खस्सी हो चाहे बकरी हो।
हाँ। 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 हाँ।
पेशाब एकदम बीस मिनट में उतर जाएगा एकदम उसको एकदम कैसे पेशाब बंद होगा एकदम उसको एकदम एकदम हमको करके देखा हुआ है कि करके कभी देखिएगा आपको तुरंत रिजल्ट मिलेगा इसको।
हम्म हम्म हम्म।
ब्लैक बंगाल बकरी के आ, मतलब हम तो देखे हैं कि अभी जो मौसम चल रहा है या कई बार हम देखते हैं कि भूत प्रेत वाला भी चक्कर हो जाता है। कई लोग बोलते हैं कि चढ़े गई थी हमारी बकरी और वहाँ से कोई बान मार दिया, हमारी बकरी आई घर पे मर गई। तो इस टाइप से बचने के लिए आप क्या कर रहे हैं अभी?
नहीं सर, वैसा तो कोई अथी नहीं हो, तो जब जिसको जो बीमारी रहेगा तो मर ही जाएगा। अब कहे वाला कहता है कि हमारा बांध मार दिया तो हमारा भूत लगा दिया, ऐसा कोई बात नहीं है।
अक्सर होता का है ये चीज़?
जैसे बीमारी रहता है सबके, एगो पीपीआर के बीमारी होता है ना, गांव देहात में उतना आदमी के नहीं जानकारी रहे के कारण पीपीआर लग गया और मर गया तो बोला है तो हमरा एकरा डाइन कर दिलको, हमरा भूत लगा दिलको, नजरा दिलको हमर बकरिया के, तो ऐसे मर गलो। यहाँ तो उसको धर लिया है बीमारी।
तो तू कौची का करत ही ओकरा लगी?
तो हम सर यूट्यूब पर देख देख के देख देख के पता चला पीपीआर के बारे में। तो हम गया के वेटनरी कॉलेज में गए हैं जहाँ पशुपालन का दवा ववा मिलता है, वहाँ पूछे कि सर हमको पीपीआर वैक्सीन लगवाना है बकरी के। तो बोले कि तो सरकारी चीज़ है बाबू, ये ये आता है मार्च के या अप्रैल फरवरी में, लेकिन जब आता है तो पेपर में देता है, अभी आया नहीं है, कोई व्यवस्था भी नहीं है हमारे पास। तो हम प्राइवेट मेडिकल में गए जहाँ दवा मंडी है, दवा मंडी में पूछे तो बोले कि नहीं ये सरकारी चीज़ है, यहाँ मेडिकल में नहीं मिलता है, आप और कहीं पता लगाइए। हम चारों पट्टी से सर थक गए एकदम। और हमारा गांव में एक दो गो के बकरी मर भी गया तो हम डरने लगे कि भाई गरीब आदमी है, कहीं हमरो बकरी के ना हो जाए मर जाएगा तो हम तो एकदम छूटिए जाएंगे। इसी बीच सुधीर सर का वीडियो हम देखें तो उनका देखें वीडियो तो हमको बहुत अच्छा लगा, जानकारी लिए। व्हाट्सएप पर उनकर हम मैसेज किए, रिप्लाई मिला, मैसेज किए कि सर हमको पीपीआर का वैक्सीन लगाना है सर हमारे बकरी को, सर आप जहानाबाद से हैं, हम गया से हैं सर, दोनों मगध के ही धरती से है सर, हमको हेल्प कीजिए सर। तो सुधीर सर तुरंत जो है कि हमको वैक्सीन स्टाफ के जरिए भेजकर हमारा सारा बकरी को वैक्सीन लगवा दिए सर।
तो इसको कहा जाएगा मतलब जागरूकता। बहुत बहुत फॉर्म, बहुत बड़े बड़े फॉर्म पे देखे हैं कि जागरूकता, सारा वीडियो भी देख रहे हैं, सारा चीज़ कर रहे हैं, बकरी मर रही है कई फॉर्म पे वो भी वो जान रहे हैं, लेकिन टाइम टेबल उनका एकदम शेड्यूल गड़बड़ाया हुआ है और P P R eighty plus T T F M D वगैरह कुछ नहीं लगा। तो आपके यहाँ अभी क्या मतलब टीका का क्या शेड्यूल है?
ये सर पीपीआर लगा दिए हैं।
अच्छा, तो पीपीआर फिर उपलब्ध कैसे हुआ?
और वो सुधीर सर से उपलब्ध हुआ हमको।
अच्छा,
सुधीर सर के यहाँ अथी किए हैं और जो है कि स्टाफ के जरिए हमको बेच के सारा बकरी को वैक्सीन कर दिए हैं सर।
तो मतलब आप अपने समाज में भी कम से कम जो लोग जागरूक नहीं हैं उन लोगों को भी बताइए कि बकरी का रख रखाव कैसे किया जाए, भूत प्रेत कुछ नहीं होता है।
नहीं नहीं, भूत प्रेत सब कुछ ना होता है।
हाँ।
बहन बात है, अगर बकरी का अगर देखभाल बढ़िया से नहीं कीजिए, उसको खान पियन नहीं देखिएगा और उसको बर बीमारी पर अगर ध्यान नहीं दीजिएगा तो बकरी मर जाएगा तो कहिएगा कि तो हमारा डाइन कर दिया है तो भगत कर दिया है, ऐसा कुछ बात नहीं है। बस उसको टाइम टू टाइम वैक्सीन करते रहें और खान पीन उसको एकदम सही रखें, एकदम बकरी टनाटन रहेगा, कोई रोग कोई बीमारी नहीं आएगा उसको।
हम्म। हम्म हम्म। तो इनके जज्बे को आ, मेरा सलाम है और ये जो कर रहे हैं बहुत ही बेहतर तरीके से कर रहे हैं। उम्मीद है कि ये बहुत इनका प्रयास आगे तक जाएगा। अभी तो इनके पास बारह तेरह बकरियां है, बाकी अगले बार फिर देखेंगे इनके पास। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह का वीडियो आपको हर बार मिलता रहे अच्छी अच्छी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।